नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। रीवा में रेवेन्यू केस मैनेजमेंट सिस्टम RCMS के सॉफ्टवेयर में तकनीकी खामियों की वजह से सैकड़ों लोगों के काम अटक गए हैं। बीते कई दिनों से लगातार आ रही समस्या का समाधान अब तक नहीं हो सका। इसके लिए लगातार शिकायतें सामने आ रही थीं, लेकिन उन पर कोई समाधान अब तक नहीं निकल पा रहा है। भूमि से जुड़े नामांतरण एवं बंटवारा जैसे कार्य नहीं हो पा रहे हैं। वहीं फरवरी महीने के शुरुआती दिनों से ही तकनीकी समस्या सॉफ्टवेयर में बनी हुई थी, जो अब करीब सप्ताह भर से और अधिक बढ़ गई है। इन दिनों भूमि की खरीदी और बिक्री का कार्य तेजी के साथ हो रहा है। इस कारण अधिक संख्या में बंटवारा, नामांतरण आदि के आवेदन आ रहे हैं। बता दें, तकनीकी खराबी के कारण नए आवेदन स्वीकार नहीं हो पा रहे हैं। अब यह कार्य लोक सेवा केंद्रों के माध्यम से होते हैं, जिसके चलते हर दिन कलेक्ट्रेट के पास स्थित लोक सेवा केंद्र में बड़ी संख्या में अलग-अलग कार्यों के लिए आवेदन आ रहे हैं। यहाँ पर आवेदन स्वीकार नहीं होने की स्थिति में लोग दूसरी जगह पर आवेदन के लिए जा रहे हैं, वहाँ पर भी काम नहीं हो रहा है। जनपदों की स्थिति भी इस तरह की बनी हुई है। बताया जा रहा है कि यह समस्या केवल रीवा की ही नहीं, अन्य जिलों में भी बनी हुई है। सॉफ्टवेयर में तकनीकी खामियों को दूर करने के लिए अधिकारियों ने भोपाल स्थित मुख्यालय को पत्र भी भेजा है, लेकिन अब तक कोई सुधार नहीं हो पाया। बता दें, अधिकारियों का कहना है कि दो से तीन दिनों के बीच समस्या का समाधान होने की उम्मीद है। रेवेन्यू केस मैनेजमेंट सिस्टम के सॉफ्टवेयर में तकनीकी समस्या के चलते कई तरह के आवेदन नहीं हो पा रहे हैं, जिसमें प्रमुख रूप से नामांतरण, बंटवारा, व्यापवर्तन, धारणाधिकार, भू आवंटन, भू अर्जन, सीमांकन, आवासीय पट्टे, राहत, बीपीएल आवेदन, कोविड संक्रमण से मृत्यु पर अनुग्रह राशि, मुख्यमंत्री आवासीय भू अधिकार योजना, सीमांकन आपास्त करने के आवेदन सहित अन्य कई प्रकार के आवेदन करने में कठिनाइयां हो रही हैं।